नमस्कार स्रेपोस्ट में आपका स्वागतहैंग निकाला गया है जुसके खिलाफ अब विपक्ष निशाना साध रही है जी आपको बता दे कि विपक्ष की तरब से सरकार को घेरा जा रहा है साथ ही साथ ताना शाह का भी नाम दिया जा रहा है दरसल आपको बता दे कि कॉंग्रेस नेता प्रेम चंद्र मिश्रा ने विहार सरकार से सवाल किये है प्रेमचंद्र मिश्रा ने विहार सरकार पर निशाना साधा है पहले आप खुद सुनिए कि प्रेमचंद्र मिश्रा आखर कर कह क्या रहे हैं यह कहीं से भी डेमोक्रेटिक सेटप के लिए उचित नहीं है अब धर्णा प्रजोशन करना भी कि अप राध हो गया कि आप कहते हैं मैं F.I.R. करेंगे चासिट कर देंगे फिर आपका करेक्टर सर्टिफिकेट इसू नहीं होगा आपको नोकरी नहीं मिलेगी आपको ठेका नहीं कर सकते हैं इस तरह की बातें वही सरकार करती है जो विरोध नहीं देखना चाहती है अपने गलत फैसलों का विर कर देखा था कि सरकारी अधिकारियों के खिलाप आप कुछ सोसल मीडिया पोस्ट नहीं कर सकते हैं विधायकों के खिलाप नहीं कर सकते हैं आखिर ये कहों कौन सा राज है यह डिमोक्रेटिक सटप इंडिया में बिहार में भी और जो नितिश कुमार के रोज फार्मान आ रहा है यह कहीं सब इस्विकार योग्य नहीं है लिए जानता है लेकिन उसमें अपने यह क्यों जो रहा है कि आप अपने डिमांड्स को लेकर धर्णा प्रदर्श्वन ने कर सकते कहने कहीं आप उनके आवाज को दवानी की कोसिस हैं है अब यहाल में देखा हैं बेल तो वो क्या तो नोकरी मांगने आये थे न, 94,000 सिक्षक का मामला क्या है, नोकरी तो मांग रहे हैं, वह हमरे रिसू करो, हम सेलेक्टेड हैं, तो अगर ऐसे मामलों में लोग का आवाज नहीं उठाएगा, तो कहां जाएगा, तो ये गलत सोच है, ये गवर्मेंट अधिनायक वादी प्रिवर्ति की होती जा रही है, गैर भाजपा, गैर जेडियू, जितनी भी प्लिटिकल पार्टियां बिहार में हैं, आप हम लोग के उपर देख लिए, अम दरजनों फायार हम पर पटना में लोज है, विविन थानों में, हम जुलूस नहीं निकाल सकते हैं किया, कोई हम इसेमली घेरने गए, क्या तोरफोर की है, क्या, आप जो प्रविटेड एरिया है, उसके बाहर भी अगर आप प्रदसन करते हैं, तो आप पर तुरुत उसी दिन फायार हो जाता है, अर्भी हाल में हम लोग ने प्रदसन किया था, वहां रोक दिया रजापुल पे, पताज़ अलसाम होते हैं, वहां भी अपयार हुआ, यह जो तरीका अपनाया है ने तीस कुमार गवर्मेंट ने, यह अंडेमोक्रिटिक तरीका है, और यह है कहीं कहीं सरकार भैवीत है, और विरोध की किसी भी स्वर को, सुनने को तेगार नहीं है, तो यह हमारा हक है, इस यह सब फालतू फैसले हो रहे हैं, और कहीं ने कहीं सरकार की अच्छे संकेत नहीं दे रहे हैं, यह सरकार जाने वाली है, इसलिए हर वरहाट में इस तरह के फैसले दे रही है, तो सुना आपने, प्रेमचंदर मिश्रा ने साफ कह दिया है कि सरकार जल्द गिर जाएगी, जिस तरह से नितीश कुमार ताना शाहरवया अपना रहे हैं, बिहार के लोगों के प्रती ऐसे में सरकार नहीं चलने वाली है, दरसल आपको बता दे कि बिहार सरकार की तरब से एक आदेश जारी किया गया है, उस आदेश के आधार पर प्रदर्शन करने वाले अगर किसी अपरादिक गतिवीदी में शामील हो जाते हैं, तो उन्हें भविस्ते में सरकारी मौफीन नहीं मिलेगी, आदेश के मुताबिक ऐसे किसी विवेक्ति को सरकारी ठेके भी नहीं दिये जाएंगे, तो इस आदेश के पारित होते ही, सरकार के द्वारा जो यादेश पेश कि जनता के लिए, तो इस आदेश के आने के बाद से लगातर सियासी घमासा शुरू है, बिपक्ष निसाना साज रहा है, और लोगों में भी काफी गुस्ता है, इस बीच प्रेमचंद मिश्रा ने बड़ी बात कह दिये, उनका कहना है कि सरकार जो तरह से रवया अपना रही ह सरकार जो सरह से लोगों के साथ पेश आ रही है, ऐसे में ये सरकार ज्यादा दिन तक चलने वाली नहीं है, अगर आपको ये खबर अच्छी लगी हो तो हमारे चानल को जरूर सब्सक्राइब कीजेगा, फेस्वुक पेज को भी लाइक और फॉलो कीजेगा, धन्यवाद पतना का सबसे स्टायलिस एसेंस यूरिसेक सलून, ग्राण अपार्टमेंट, फ्रेजर रोड, डांक बंगला रोड, पतना